के बीसी के कंटिस्टेंट इस बार शो को कुछ जादा ही इंट्रेस्टिंग बना ले हैं कल के एपिसोड में इन दौर की एक जोतिश हॉर्ट सीट पर बैठे थे और इन्होंने खुद को लेकर बहुत बड़ी-बड़ी भविश्वानिया की थी कि वो शो जीत जाएंगे और होने और भी कई बाते की थी लेकिन के बीसी ने भविश्व बताने वाले का भविश्य ताई कर दिया और पंडेजी महज 10,000 जीत कर शो से बाहर हो गए इसके बाद होट सीट पर बैठी महराश्ट्र की एक ट्यूशन टीचर अश्विनी भोसले कौनमरे का करोड़ पती के ग्याहरवे सीजन में ट्यूशन टीचर ने बड़े-बड़े दावों के बाद महज 1,60,000 रुपे जीत कर खेल से क्विट कर दिया लेकिन चौकारे वाली बात ये रही कि जब फास्टेस फिंगर फरस्ट में उन्होंने सही जवाब सबसे तेज देकर अमिताब बच्चन के सामने होट सीट पर बैठने के लिए उन्हें चुना गया तो वो इतनी जादा उतावली हो गई कि वो केविसी के सेट पर इधर उदार दोन ने भागने लगी जब केविसी के ओर से इस महिला ट्यूशन टीचर का वीडियो दिखाया गया था उस वीडियो में ये साथ करोड जीतने का दावा कर रही थी जब अमिताब ने उसे पूछा कि वो कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाती है तो उन्होंने कहा कि वो बच्चों को सभी सब्जेक्ट की ट्यूशन देती है और हैरानी तो तब हो गई जब वो थर्ड क्लास के सवाल का जवाब नहीं दे पाएं इस सवाल के लिए उन्होंने ओडियन्स पोल का सहारा लिया तब जाकर वो इस सवाल का जवाब दे पाएं अश्वीनी से पूछा गया था कि इनमें से किस संख्या का माज सबसे अधिक है इसके चार आप्शन दिये गए थे 100-1, 211, 302, 222, 433 इसका सही जवाब 100-1 ता लेकिन अश्वीनी को इस सवाल का जवाब देने के लिए ओडियन्स पोल का सहारा निला पड़ा आम तोर पर इस लेवल के जोड घटाव सेकिंड क्लास तक सिखा दिये जाते हैं और उसके अनुसार ही सरकारे शिक्षा में पहली क्लास पर आम तोर पर 99 तक के जोड घटाव पर ध्यान दिया जाता है हाला कि अब बच्चे पहले से काफी तयार होकर आते हैं वह ये पहले से सीख लेते हैं इसके बाद दूसरी कक्षा में 9.99 तक प्लास और माइनस दिखाये जाते हैं लकिन अगर कोई चात्र या चात्रा थर्ड क्लास में आने के बाद भी ये सब हल नहीं कर पाता है तो उसे कमजोर माना चाता है अश्मी से और भी कई सवाल पूछे गए हम आपको बताते हैं वो सारे सवाली आसान थे जिनके उन्होंने जवाब दिये एक हजार के लिए उनसे सवाल किया गया कि लोग पर हिंदी कहावत को पूरा करना है नाचन जांगने डिश डिश टेश टेरा इसका जवाब उन्होंने आँगन दिया सवाल उनसे पूछा गया था कि नूडल्स बरगर किस तरह का फूड होता है इसका जवाब उन्होंने सही दिया कि एक फास्ट फूड है उसके बाद इसे पूछा गया कि पारंपरिक तौर पर इनमें से किस अवसर पर देवी सरस्वती की पूजन की जाती है उन्हें इसका अंसर सही दिया कि वसंत पंचमी पर देवी सरस्वती की पूजा की जाती है भारती क्रिकेट में किसे माही के नाम से जाना जाता है पर भी उन्होंने महेंद्र सेहं धोनी का नाम लेका सही जवाब दिया दिल्ली खिरकी गणेश और नारायन के लावा शनिवार वाड़ा के पांचवे दर्वाजे का क्या नाम है इसके जवाब उन्होंने सही दिया जो की मस्तानी है उनसे सवाल किया गया कि रामायन के नुसार इन किस किस राज रिशी और भ्रम tää्य रिशी कहा जाता है तो उन्होंने बताया कि विश्वा में अनितरी हववा यड़े पर उतरता है तो आप किस भारती शहर में होंगे پورٹ بلیر बोल कर उन्होंने इस सवाल को जीट लिया इसके बाद उनसे सवाल किया गया कि इनमें से किस उपनिशद यह प्राचीन दाशनिक पुस्तक के नाम का अर्थ है- महान वन पुस्तक इसका उन्होंने जवाब दिया बहद्दारण ने उपनिशद इन आसान सवालों की जवाब देने के बाद 7 करोड जीतने का धावा करने वाली अश्विनी भोसले महज 1,60,000 जीत का शो से क्वेट कर गए और साथे ये हराने दे गए कि बच्चों को पढ़ाने वाली टीचर खोदी सवाल का जवाब नहीं दे पाए और भविश्य बताने वाला पंडित अपना ही भविश्य नहीं बना पाए